आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं वो एक ज़बरदस्त ग्रुप की एक ज़बरदस्त कंपनी है। मतलब जैसे एक हमारे को हमारे को पता है ना कि stock market में टाटा का ग्रुप है, वैसे ही एक इस ग्रुप की भी कंपनी है। और आपको थंबनेल देखकर पता लग ही गया होगा कि ये एक आदित्य बिरला ग्रुप की कंपनी है। इतनी ज़बरदस्त ग्रुप की कंपनी, लेकिन फिर भी ये है पेनी स्टॉक। पेनी स्टॉक इसलिए क्योंकि इसका रेट चाहे वो इतना कम ना हो, लेकिन मार्केट कैपिटल के हिसाब से जो है ये पेनी स्टॉक ही है। और आज की वीडियो में हम उसके बारे में बात करने वाले हैं क्योंकि उसने काफ़ी ज़बरदस्त एक उस पर जो है ना हमारे को ब्रेकआउट देखने को मिला है, ब्रेकआउट के बाद उस पर सपोर्ट आया है। और आज की वीडियो में हम सारा कुछ, सारी टेक्निकल एनालिसिस जो है वो इस स्टॉक के ऊपर करने वाले हैं। साथ ही में मैं आपको इसमें फंडामेंटल एनालिसिस भी करके दिखाऊंगा और इसमें हमारे को काफ़ी अच्छे फंडामेंट्स भी देखने को मिलते हैं। मतलब कंपनी में कहीं से भी कोई भी खराबी देखने को नहीं मिलती है। और अभी भी पिछले एक साल के अंदर अगर हम देखें ना तो ये कंपनी ऑलरेडी डबल हो चुकी है और अभी आगे और भी डबल होने के इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलेंगे अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर और देखेंगे कि कौन सा है वो स्टॉक, उसकी पूरी टेक्निकल एनालिसिस और साथ ही में उसके पूरे फंडामेंट्स को भी देखेंगे। बट उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो मोस्ट welcome. मेरा नाम है तुषार बुद्धिराजा और स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल Fintech gurukul पर। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से नीचे दिए बटन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको फाइनेंशियल, stock market या फिर क्रिप्टो मार्केट से रिलेटेड हर लेटेस्ट न्यूज आपको एक ही चैनल पर मिल जाए। सो चलते हैं अब अपनी स्क्रीन पर और देखते हैं कौन सा है वो शेयर। दोस्तों आज की वीडियो में हम ट्रेडिंग व्यू की ऐप को यूज करने वाले हैं और ट्रेडिंग व्यू में मैं आपको काफ़ी सारी चीज़ें पहले ही समझा चुका हूं। बट अगर आपको अभी भी ट्रेडिंग व्यू की ऐप यूज़ करनी नहीं आती है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में मोबाइल में आप ट्रेडिंग व्यू की ऐप को कैसे यूज़ करके अपनी टेक्निकल एनालिसिस जो है अपने फ़ोन पर ही कर सकते हैं, इसके बारे में मैंने सारा कुछ इस वीडियो में मेंशन किया है। तो आप इस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कीजिए और इसके बाद जो है आप अपनी टेक्निकल एनालिसिस जो है अपने फ़ोन पर ही कर सकते हैं इस ट्रेडिंग व्यू की ऐप को यूज़ करके। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं अब सीधा अपनी स्क्रीन पर। सो चलिए दोस्तों, अब हम आगे अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे सामने निफ्टी का चार्ट खुला हुआ है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमने काफ़ी टाइम पहले एक लेवल मार्क किया था लगभग सोलह हज़ार साढ़े छः सौ के आसपास, और आप देख सकते हैं कि ये लेवल अभी तक ब्रीच नहीं हुआ है। वैसे तो मार्केट में हमारे को काफ़ी बुरी हालत देखने को लग रही थी, लेकिन खैर अभी जो है मार्केट काफ़ी हद तक रिकवर कर गई है। लेकिन अगर आपको किसी चीज़ में टेंशन लेनी है तो वो ये लेनी है कि जैसे ही ये सोलह हज़ार साढ़े छः सौ का लेवल ब्रीच होता है, जैसे ही ये लेवल टूटता है उसके बाद आपको टेंशन लेनी चाहिए। अदरवाइज अभी आप जो है टेंशन फ्री होकर चल सकते हैं। और मैंने आपको पहले बताया था कि हमारे को निफ्टी में डबल टॉप पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, बट अभी तक उसका ब्रेकडाउन हमारे को देखने को नहीं मिला, तो अभी तक हमारे को इस चार्ट में कोई भी खराबी देखने को नहीं मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने आज के Stock of the Week पर, और इस स्टॉक का नाम है Aditya Birla Money, जिसे हमारा कोड जो है Birla Money के नाम से जानता है।
और अब आप देख सकते हैं कि Birla Money का जो है हमारे को वीकली बेसिस पर हम देख सकते हैं हमारे सामने वीकली चार्ट ओपन हो गया है और यहाँ पर हमारे को एक ब्रेकआउट देखने को मिला है। ब्रेकआउट के बाद उसकी रीटेस्टिंग चल रही है। तो अब हम देख सकते हैं कि जो ब्रेकआउट आया था वो आया था लगभग अड़सठ रुपए के ऊपर। उससे पहले भी काफ़ी टाइम पहले जो है लगभग दो हज़ार छः महीने पहले इसी लेवल के ऊपर ब्रेकआउट देखने को मिला था। उसके बाद स्टॉक जो है लगभग 72 का हाई लगा कर आया था, जो कोई खास ज़्यादा रिटर्न तो नहीं है, बट उसके बाद हमारे को वापस से गिरावट देखने को मिली, ब्रेकडाउन मिला, लेकिन उसने फिर भी कंसोलिडेट करके एक स्टॉप लॉस जो था उसने लगभग 59 के आसपास, 59 से 68 के बीच में उसने कंसोलिडेट किया और अब जो है उसने फिर से 68 के ऊपर हमारे को ब्रेकआउट दिया है। और इसमें अगर हम सुपर ट्रेंड लगाकर देखें तो आप देख सकते हो कि वीकली बेसिस पर बाइंग जो है हमारे को लगभग चौबीस रुपए के आसपास सुपर ट्रेंड ने दे दी थी। अगर आपको अभी तक ये नहीं पता कि सुपर ट्रेंड को कैसे यूज करते हैं, अगर आपको सुपर ट्रेंड इंडिकेटर के बारे में कुछ भी नॉलेज चाहिए तो आप जो है इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको सुपर ट्रेंड से रिलेटेड, क्योंकि एक ये सुपर से भी ऊपर वाला इंडिकेटर है, इसमें आपको बिना टेंशन के आप अपनी ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट जो है इसी इंडिकेटर के थ्रू कर सकते हैं और इसमें आपको बार बार एग्जिट या एंट्री करने के भी कोई टेंशन नहीं है। तो अगर आपको इसी इंडिकेटर के बारे में डिटेल में नॉलेज चाहिए, अगर आपको एक एक छोटे से छोटा, हर बिगनर के दिमाग में कुछ क्वेश्चंस होते हैं और इस वीडियो में जो है हमने सारे क्वेश्चन जो है सॉल्व करे हैं, तो अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है इस इंडिकेटर से रिलेटेड तो आप एक बार इस वीडियो को जरूर देखिए। इस वीडियो को देखने के बाद I think आपके सारे क्वेश्चन, सारे डाउट जो हैं क्लियर हो जाएंगे। फिर भी कोई रह जाता है तो आप इस वीडियो में या इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन, अपनी क्वेरीज जो है मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वापस से चलते हैं अपनी स्क्रीन पर और देखते हैं इसके आगे के लेवल्स को। सो सुपर ट्रेंड में हमारे को यहाँ पर चौंतीस रुपए के, चौबीस रुपए के आसपास बाइंग देखने को मिली थी। ये हम वीकली चार्ट देख रहे हैं और मैं अगर आपको एक बार मंथली चार्ट दिखाऊं इसका, तो आप देख सकते हो कि मंथली चार्ट में भी हमारे को एक ब्रेकआउट देखने को मिला है और ब्रेकआउट देखने को मिला है वही 68 के लेवल्स के अराउंड। आप देख सकते हो कि इसमें हमारे को कितना जबरदस्त राउंडिंग बॉटम पैटर्न जो है बनता हुआ नजर आ रहा है। उसके अलावा अगर हम डेली चार्ट्स पर हैं, आप देख सकते हो कि मंथली चार्ट पर भी हमारे को सुपर ट्रेंड ने बाय दे रखा है, वो भी उसने दिया था लगभग 54 के 72 के लेवल्स के अराउंड और अभी तक सेलिंग नहीं दी है। वीकली बेसिस पर हमने देख ही लिया कि हमारे को चौंतीस रुपए के, चौबीस रुपए के आसपास जो है हमारे को बाइंग मिली थी और अभी भी बाइंग का ट्रेंड जो है कंटिन्यू है। और अगर हम डेली चार्ट्स पर देखें तो डेली चार्ट पर अभी हमारे को फिलहाल सेलिंग देखने को मिल रही है, सेल का इंडिकेटर मिला हुआ है, बट मुझे उम्मीद है कि जल्दी ही हमारे को यहाँ पर भी बाइंग का इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा। वैसे भी हम Stock of the Week में जिस भी स्टॉक को हमने लंबे समय के लिए रखना होता है उसमें हम वीकली चार्ट्स को देखते हैं और वीकली बेसिस पर तो हमारे को ब्रेकआउट भी देखने को मिला, ऊपर से सुपर ट्रेंड भी अप ट्रेंड में है। ऊपर से अगर हम इसमें अपना इंडिकेटर लगाएं मूविंग एवरेज का, मूविंग एवरेज होगी हमारी 46 डे मूविंग एवरेज और आप देख सकते हो कि डेली बेसिस पर जो है ये 46 डे मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा है। वीकली पर बात करें तो बिल्कुल इसने बिल्कुल यहाँ पर भी 46 डे मूविंग एवरेज के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। 46 के आसपास अभी इसने सपोर्ट लिया था, जो इसका सपोर्ट है लगभग 59 का, और 63 तक ये गया था लास्ट वीक में, और वहीं से इसने फिर वीकली बेसिस पर एक हैमर कैंडल बनाई है, और उसके बाद अब इसने हमारे को 68 के लेवल्स के ऊपर ब्रेकआउट दिया है। अब बात करें हम इस कंपनी के फंडामेंट्स की, तो उसके लिए हम चलते हैं अपनी स्क्रीनर डॉट इन पर। तो ये आ गए हम स्क्रीनर डॉट इन की साइट पर। ये मैं अपने गूगल क्रोम की साइट से यूज़ कर रहा हूँ। सो उसके बाद हमने यहाँ पे स्टॉक को सर्च मारा Birla Money, और जैसे कि आप देख सकते हो हमारे को Birla Money का स्टॉक जो है नज़र आ गया है। इसके बारे में, कंपनी के बारे में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप इस अबाउट के सेक्शन में जो है पढ़ सकते हैं, की पॉइंट्स को देख सकते हैं। बाकी अगर हम मार्केट कैप की बात करें, क्योंकि मैंने आपको ये बताया कि ये पेनी स्टॉक है मार्केट कैपिटल वाइज, और सिर्फ 412 करोड़ की कंपनी है, और अभी इसमें ग्रोथ प्रॉस्पेक्टस जो है हमारे को काफ़ी बड़ा देखने को मिल सकता है। करंट प्राइस है इसका लगभग सेवेंटी थ्री रुपीज़ के आसपास, और बावन वीक का हाई और लो है एटी एट रुपीज़ का हाई लगाया है और 38 का लो है। और 38 से अगर हम अभी देखें तो लगभग ऑलमोस्ट जो है ये डबल हो चुका है पिछले एक साल के अंदर। स्टॉक की पीई को देखें तो केवल 18.6 की पीई है। बुक वैल्यू भी 10.10 से ऊपर की बुक वैल्यू है, और आरओसीई को देखें तो 12.8 की आरओसीई, और रिटर्न ऑन इक्विटी को देखें तो ऑलमोस्ट 40% के आसपास जो है हमारे को रिटर्न ऑन इक्विटी देखने को मिलती है। बाकी प्रमोटर की होल्डिंग को देखेंगे तो प्रमोटर की होल्डिंग्स जो है यहाँ पर हमारे को इंक्रीज होते हुए नजर आई है। बट सबसे पहले हम इसे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर सेल्स को कंपेयर करें तो दिसंबर 2019 में लगभग 38 करोड़ के आसपास की सेल्स थी, जो दिसंबर 2021 में आते आते लगभग 60 करोड़ से ऊपर की हो गई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी ऑलमोस्ट डबल हो गया है, जहां पे पहले 2019 में 9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, वो दिसंबर 2021 वाले क्वार्टर में जो है 17 करोड़ से ऊपर का हो गया है। और same as profit before tax, तो उसमें तो हमारे को तीन गुना इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। बाकी अगर आप इसमें कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ को देखोगे तो उसमें हमारे को इंक्रीमेंट देखने को मिली है। प्रॉफिट ग्रोथ में भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है लास्ट तीन ईयर के मुकाबले। स्टॉक प्राइस के सीएजीआर में यानी कि रिटर्न में भी हमारे को छियासठ परसेंट इस साल रिटर्न मिला है, और रिटर्न ऑन इक्विटी तो वैसे ही ज़बरदस्त है, वो हमने पहले ही देख ली थी। अब बात करें एक बार प्रमोटर की होल्डिंग की, तो प्रमोटर की होल्डिंग्स जो हैं ऑलमोस्ट कांस्टेंट ही हैं। 73.80 की प्रमोटर होल्डिंग थी मार्च 2019 में, और दिसंबर 2021 में 73.70 की, यानी कि ऑलमोस्ट बराबर बराबर ही है, 0.10 का फर्क है, तो इसे हम ज़्यादा बड़ा फर्क नहीं मानते। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि कितना ज़बरदस्त स्टॉक है। एक तो छोटी सी कंपनी, क्योंकि 412 करोड़ की मार्केट कैपिटल है सिर्फ इसकी, ऊपर से सत्तर रुपए के आसपास का स्टॉक, तो हुआ ना पेनी स्टॉक ही। और उसके बाद जो है एक तो इतने बड़े ग्रुप को बिलोंग करती है ये कंपनी। सो आप प्रोस्पेक्टस देख सकते हो कि उनका, जैसे उनकी काफ़ी सारी कंपनीज है, जैसे हमारे को अल्ट्राटेक सीमेंट हो गया या फिर हिंडाल्को होगी, ऐसी बड़ी बड़ी कंपनीज और कुछ छोटी कंपनीज जैसे आइडिया वोडाफोन हो गई, उनमें तो फ्रॉड की केसेस आए थे जिस वजह से ये डूब गई। लेकिन बाकी इसके पास, इस ग्रुप के पास काफी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं और आज तक नॉर्मली एक भी कंपनी ऐसी नहीं है जो डूबी हो। बाकी अगर आपको लगता है कि इस ग्रुप की कोई कंपनी डूबी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना। और मेरे हिसाब से ये कंपनी जो है, एक तो वीकली ब्रेकआउट आया, ऊपर से उसकी रीटेस्टिंग भी हो गई। सो अब जो है मुझे यहाँ पर काफी जबरदस्त रिटर्न देखने को मिल सकता है। और चार्ट के हिसाब से जो अगले इसके टारगेट्स बन सकते हैं ना, वो है लगभग 130 और 150 रुपए के आसपास। तो यहाँ से भी अभी ये जो है डबल होने का पूरा मादा रखता है और इसीलिए मैं इस स्टॉक में इन्वेस्ट करके चलने वाला हूं। तो आपकी क्या राय है इस स्टॉक के बारे में, आप क्या इसमें इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं या नहीं? तो ये सब चीजें आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन अपने व्यूज, अपने डाउट जो भी हैं वो भी आप शेयर कर सकते हैं अगर कोई डाउट है तो। लेकिन अगर आप कोई राय देना चाहते हैं तो वो भी अपने व्यूज जो हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से नीचे दिए बटन पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। साथ ही में बने बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि जैसे ही इस चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मैं तुषार बुद्धि राजा आपसे लेता हूं इजाजत। Bye bye and take care.